Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. Guys आज की वीडियो हमारी CTET से रिलेटेड है। गाइस इस चैनल पर ऐसे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स होंगे जो थर्टी फर्स्ट जैन को CTET का exam देने के लिए जाएंगे, तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको अपना पेपर किस तरीके से अटेम्प्ट करना है कि आपकी बेटर स्कोरिंग हो, और साथ साथ में ये भी बताऊंगी कि आपको अपने साथ क्या लेकर जाना है और क्या लेकर नहीं जाना है। गाइज ये छोटी छोटी गलतियाँ मैंने अपने टाइम पर कर ली थी, जिनकी वजह से मेरी स्कोरिंग ज़्यादा अच्छी नहीं हो पाई। इसीलिए गाइज मैंने सोचा कि मैं आप लोगों के साथ अपना एक्सपीरियंस जो है वो शेयर कर लेती हूँ, जिससे कि आप ये सिली मिस्टेक्स ना करो और अपनी स्कोरिंग जो है वो ज़्यादा बेटर कर लो। तो गाइज वीडियो को फुल देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना, और जो भी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा। तो चलिए अब हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए गाइस सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें क्या चीज़ें लेकर जानी है और क्या चीज़ें लेकर नहीं जानी है। अब आप सोचोगे कि इन चीज़ों का पेपर पर क्या इफेक्ट पड़ेगा। गाइस पेपर पर इफेक्ट बहुत ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि जब गेट पे ही आपका इन सब चीज़ों के ना होने से दिमाग ख़राब हो जाएगा तो आप पेपर कैसे अटेम्प्ट करोगे अच्छे से। गाइस जब एक बार माइंड सेटअप चेंज हो जाता है तो उसकी वजह से हमारे पेपर पर भी इफेक्ट पड़ता है। हम जितने अच्छे तरीके से पेपर अटेम्प्ट कर सकते होते हैं उतना नहीं कर पाते हैं। तो चलिए वन बाय वन देख लेते हैं। आपको एडमिट कार्ड रख लेना है, फोटोकॉपी रखनी है गाइज। अब वो कलर फोटोकॉपी रखिए या ब्लैक एंड व्हाइट, आपकी मर्जी है। देन फोटो आईडी कार्ड एक लेकर जाना है, आपको अपनी एक आईडी लेकर जानी है, उसमें आपकी फोटो होनी चाहिए। अब वो आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, आपका वोटर आईडी कार्ड हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बस उस आईडी में आपकी फोटो होनी चाहिए। ओके, और ये आपको ओरिजिनल लेकर जाना है, इसकी फोटोकॉपी नहीं चलेगी। देन आपको बॉल पेन यूज करना है गाइस। CTET में आपको जेल पेन यूज नहीं करना होता है, बॉल पेन यूज करना होता है। या तो ब्लैक यूज कर सकते हो या फिर ब्लू यूज कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। मैं आपको बोलूंगी कि आप एक ब्लैक भी ले जाइएगा और एक ब्लू भी ले जाइएगा, जो वहां बोला जाए वो यूज कर लीजिएगा, लेकिन पेन अपना ही लेकर जाइएगा, वहां आपको कोई पेन नहीं देगा। नेक्स्ट है सैनिटाइजर और वाटर बॉटल। गाइज ये दोनों चीजें ट्रांसपेरेंट लेकर जाइएगा और अपनी ही लेकर जाइएगा। कोविड के टाइम पर इनका बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाएगा। और सैनिटाइज़र जो है वो 50 एम एल का आप ले जाइएगा और वाटर बॉटल आपकी आधा लीटर की होनी चाहिए, उससे ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। और गाइज आप वॉच बिल्कुल मत ले जाइएगा, अगर आप लेकर गए तो उन्हें मेन गेट पे ही निकाल लिया जाएगा। और पेंसिल भी आपको नहीं ले जानी है। अब आप सोचोगे कि रफ वर्क कैसे करें, तो आपको वहाँ पे पीछे एक पेज मिलता है, उस पर आप अपने पेन से ही रफ वर्क कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसको लास्ट में कट कर दीजिएगा, दैट्स ऑल। तो चलिए अब देख लेते हैं कि पेपर आपको कैसे अटेम्प्ट करना है जिससे कि आपकी जो स्कोरिंग है वो बेटर हो।
चलिए गाइज अब हम देख लेते हैं कि हमें पेपर किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। हम दोनों ही पेपर के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो गाइज हमारा जो CTET का पेपर होता है वो टू पार्ट में होता है, paper1 एंड paper2। आपकी चॉइस होती है, आपको paper1 देना है, paper2 देना है या दोनों पेपर देने हैं, ठीक है। उसके बाद टाइम हमारा 150 मिनट होता है, क्वेश्चन भी हमारे 150 होते हैं और हर क्वेश्चन पे हमें एक नंबर दिया जाता है। बाकी गाइज paper1 और paper2 पर मैंने फुल डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जिन्होंने नहीं देखी है वो वहां जाकर देख सकते हैं, ठीक है। आपका पेपर 31 जनवरी को ही होगा, ये कंफर्म है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो चलिए आप देख लेते हैं गाइस, paper1 में आपके 5 पार्ट होते हैं और पांचों ही सबके लिए कंपलसरी होते हैं। इसमें से कोई भी पार्ट ऐसा नहीं है जो किसी को नहीं करना है, सबको ही करने हैं पांचों पार्ट। अब इसमें आप सबसे पहले क्या करोगे, घर से ही देख कर जाओगे कि आपने अपनी लैंग्वेज 1 में क्या चूज किया है और लैंग्वेज 2 में क्या चूज किया है। आप यहाँ पर गड़बड़ कर देते हो, फॉर्म में जो कुछ और भरते हो और करके कुछ और आ जाते हो। तो आप पहले से ही देख कर जाइएगा कि आपने फॉर्म में लैंग्वेज 1 में क्या भरा है और लैंग्वेज 2 में क्या भरा है, paper1 में भी paper2 में भी, ठीक है। ये आप देख कर चले गए। फिर आपको पेपर मिला तो फिर आप क्या करोगे, सबसे पहले आप लैंग्वेज वाला पार्ट खोलोगे। अभी हम paper1 की बात कर रहे हैं, लैंग्वेज वाला पार्ट खोलोगे। अगर आपने लैंग्वेज 1 में हिंदी चूज की है तो आप इंग्लिश वाला पार्ट कट कर दोगे, ठीक है। फिर ऑटोमेटिकली ये है कि आपने वहां पर लैंग्वेज 2 में इंग्लिश चूज की है तो आप लैंग्वेज 2 में फिर हिंदी वाला पार्ट कट कर दोगे। आप वो कट किया हुआ देखोगे तो इसका मतलब आपको वो नहीं करना, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फिर गाइज आपको क्या करना है, अपना पेपर करना शुरू करना है। तो पेपर में आपको सबसे पहले सीडीपी करना है नंबर 1 में, फिर आपको लैंग्वेज करना है, फिर आपको दूसरी लैंग्वेज करनी है, उसके बाद आपको ईवीएस करना है और लास्ट में आपको मैथ्स करना है। गाइज जब मैंने पेपर दिया था तो मैंने सीरियल वाइज कर दिया था, मैथ्स में सबसे ज़्यादा टाइम चला गया था मेरा, जिसकी वजह से मेरे पास लैंग्वेज को करने के लिए टाइम ही नहीं बचा था। और लैंग्वेज में सबसे ज़्यादा नंबर हम ग्रैब कर सकते हैं। और मैंने लैंग्वेज वाले पार्ट में क्या किया था, लास्ट के 10 मिनट थे मेरे पास, मैंने क्वेश्चन पेपर साइड में रखकर सिर्फ गोले भर दिए थे, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो थी ही नहीं, तो गोले ही एटलीस्ट भर दूं, खाली छोड़ने से तो अच्छा है, हो सकता है तुक्के से कोई सही चला जाए। तो इसीलिए मैं आपको कह रही हूँ मैथ सबसे लास्ट में करना और उससे पहले ये सारे पार्ट जैसे मैंने बताए वैसे कर लेना, तो आपका पेपर ज़्यादा अच्छा होगा और आपका रिजल्ट जो है वो अच्छा रहेगा। तो चलिए अब हम paper2 के बारे में बात कर लेते हैं। गाइस paper2 में हमारे 5 पार्ट होते हैं, लेकिन हमें करने सिर्फ 4 ही होते हैं। वो कैसे गाइस, मैथ, साइंस और सोशल साइंस में हमारे पास चॉइस होती है। जो मैथ्स वाले बच्चे होते हैं, जो साइंस साइड वाले बच्चे होते हैं, वो मैथ्स और साइंस वाला पार्ट करते हैं, सोशल साइंस नहीं करते हैं। और जो आर्ट्स वाले बच्चे होते हैं वो मैथ्स और साइंस वाला पार्ट नहीं करते हैं, सोशल साइंस करते हैं।
ठीक है, तो इस तरीके से आपको चार पार्ट करने होते हैं। अब देख लेते हैं पेपर हमें कैसे करना है। तो गाइस जैसे ही आपको पेपर मिलेगा, आपको लैंग्वेज वाला पार्ट तो बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे मैंने अभी paper1 के लिए बताया था। ठीक है, जो लैंग्वेज आपने चूज की है उसको छोड़कर बाकी को कट कर देना है। ठीक, और सेम एज आपको मैथ्स, साइंस और सोशल साइंस वाले पार्ट में भी करना है। अगर आपका मैथ्स और साइंस है तो आप सोशल साइंस कट कर दीजिएगा, और अगर आपका सोशल साइंस है तो आप मैथ्स और साइंस वाला पार्ट कट कर दीजिएगा। चलिए अब देख लेते हैं कि पेपर किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। तो वही पहले हमें सीडीपी करना है, उसके बाद लैंग्वेज 1 करना है, उसके बाद लैंग्वेज 2 करना है, और उसके बाद हमारा अपना टीचिंग सब्जेक्ट करना है। यानी कि मैथ्स है तो मैथ्स कर लीजिएगा और सोशल साइंस आपका है तो सोशल साइंस कर लीजिएगा। ठीक है, तो गाइज इस तरीके से हमारे paper1 और paper2 को हमें कैसे करना है ये बातें तो खत्म हो जाती हैं। अब कुछ हम कॉमन बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात गाइज, आप कम से कम पेपर से 1 घंटा पहले अपने सेंटर पर पहुंच जाइएगा। क्यों? कोविड का टाइम है गाइस, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो की जाएगी, जिसकी वजह से आपको एंट्री करने में ज़्यादा टाइम लगेगा और हो सकता है आपको रास्ते में कहीं ट्रैफिक मिल जाए, क्योंकि जिस दिन एग्जाम्स होते हैं उस दिन ट्रैफिक बहुत होता है। तो कोशिश कीजिएगा कि आप अपने एग्जाम से 1 घंटा पहले सेंटर पर पहुंच जाए। ठीक है, दूसरी बात, जब आप पेपर करें तो टाइम मैनेजमेंट ध्यान में रखिएगा। घड़ी आपके बिल्कुल सामने लगी होगी और आप अपने टाइम को मैनेज करते हुए पेपर कीजिएगा। ठीक है, तीसरी बात, एक बार क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, अगर समझ में ना आए तो दूसरी बार पढ़िएगा, उसके बाद आंसर कीजिएगा। समटाइम हम ध्यान से नहीं पढ़ते हैं और हमारा क्वेश्चन आते हुए भी गलत हो जाता है, तो ध्यान से पढ़कर तब टिक कीजिएगा। ठीक है, अगर क्वेश्चन नहीं आ रहा है आपको तो उसको छोड़कर आगे बढ़ जाइएगा। और गाइस जब आपका पेपर एक बार हो जाए तो उसके बाद देखिएगा कि आपने कौन-कौन से क्वेश्चन है जो छोड़े हैं, और दूसरी बार में उन सारे ही क्वेश्चन को करते हुए चलिएगा, चाहे वो आपको आए या ना आए, क्योंकि ऐसा हमें लगता ही है कि हमारे पास बहुत टाइम है, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं होता है और बाद में वो क्वेश्चन हमारे छूट जाते हैं। तो छोड़ने से अच्छा है कि हम उन्हें फिल कर दे, चाहे तुक्के से ही सही, हो सकता है कोई आंसर हमारा तुक्के से सही हो जाए। और अगर सिचुएशन मेरे जैसी बने कि टाइम कम है, क्वेश्चन ज़्यादा है, तो क्वेश्चन पेपर साइड में रख कर आप गोले गोले भर दीजिएगा, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो अच्छा यही है कि आपके सारे गोले फिल होकर जाएं। ठीक है, लास्ट में ओ एम आर शीट को बहुत अच्छे से फिल कीजिए गाइज, आप लोग उसे फिल करने में भी बहुत गड़बड़ करते हैं। होप करती हूँ गाइज आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और हेल्पफुल रही होगी आपके लिए। एंड गाइज आज की वीडियो अब हम यहीं एंड करते हैं and all the best for your exam, और मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए bye and thank you for the watching this video.